नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे bihar board 10th result 2020 के बारे में, जिसके कॉपियों का मूल्यांकन कार्य कोरोना वायरस की वजह से और शिक्षकों की हड़ताल की वजह से स्थगित कर दिया गया था। 6 मई से इसे पुनः प्रारंभ किया गया है और लगभग सभी केंद्रों पर इसके मूल्यांकन का कार्य हो चुका है। कंप्यूटर में अंकों का कंपाइलेशन का कार्य भी हो चुका है। टॉपरों के लिस्ट भी है जो जारी हो चुका है। तो इस वीडियो के माध्यम से पूरा डिटेल्स जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लें, जिससे हमारा अगला नोटिफिकेशन आप तक प्राप्त हो। दोस्तों, बिहार बोर्ड के टेंथ के उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य लगभग लगभग पूरा हो चुका है और बहुत जल्द जो है टॉपरों के इंटरव्यू की प्रक्रिया जो है शुरू हो चुकी है और इनका समापन भी हो चुका है। इसके लिए बिहार बोर्ड ने मैट्रिक की रिजल्ट की डेट जो है घोषित 20 मई से पहले दे दी है, यानी रिजल्ट जो है 18 या 19 ये कभी जारी हो सकता है, जो 20 मई से पहले जारी होगा। बता दें कि आपको कि लॉकडाउन के चलते मूल्यांकन जो है स्थगित कर दिया गया था और शिक्षकों की हड़ताल की वजह से इसे स्थगित कर दिया गया था, जिसे पूरा 6 मई से शुरू किया गया है। मूल्यांकन के साथ जो है टेबुलाइजेशन का काम भी चल रहा है। 20 मई से पहले जो है रिजल्ट घोषित हो जाएगा। और बता दें आपको रिजल्ट घोषित होगा तो आप कहाँ से देखेंगे, मूल्यांकन का कार्य खत्म होते ही उनका वेरिफिकेशन होगा टॉपरों की लिस्ट, और उनको फिजिकली बिहार बोर्ड कार्यालय में बुलाया जाएगा। इस बार कोरोना वायरस की वजह से उन्हें हो सकता है नहीं बुलाया जाए और उनको वेरिफिकेशन का कार्य जो है वीडियो कॉलिंग के माध्यम से वीडियो अलग-अलग विषयों के एक्सपर्ट के जो है उनसे बात करेंगे। पिछली बार जो है टेंथ का रिजल्ट जारी हुआ था तो उसमें 80% स्टूडेंट पास छात्र थे। क्या इस बार जो है वैसा होगा, अधिकतर स्टूडेंट पास होंगे? 2018 में बात करें तो 2018 में अड़सठ परसेंट ही मात्र छात्र थे, जबकि 2019 में जो है 80% जो है विद्यार्थी पास हुए थे। इस बार जो है ये प्रक्रिया कितनी पर जाएगी और कितने पास होंगे, अंकों के कंपाइलेशन का कार्य और टॉपरों के इंटरव्यू प्रक्रिया होने के बाद रिजल्ट जो है 18 मई या 19 मई को जब भी ये कार्य हो जाएगा तो 18 मई या 19 मई को दोपहर में रिजल्ट जारी किया जाएगा। आप रिजल्ट कैसे देख सकते हैं, आप जारी होगा तो W W dot Bihar board online dot Bihar G O V dot के माध्यम से या B S E B Bihar dot com के अलावा आप डब्ल्यू डब्ल्यू लाइव हिंदुस्तान पर भी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एस एम एस के माध्यम से रिजल्ट जाना चाहते हैं तो आप W W dot B S E B वहाँ पे आप अपना रोल नंबर टाइप करके एस एम एस के माध्यम से भी आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें और नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारा अगला नोटिफिकेशन जब भी आए तो आपको वहाँ प्राप्त हो जाए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को बस प्रेस कर लें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.